नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल bhakti gyan में। दोस्तों, आज मैं आपको कामदा सप्तमी की कथा सुना रहा हूँ। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जिन जातकों की कुंडली में सूर्य नीच का होता है उनके जीवन में काफ़ी परेशानियां आती हैं। ऐसे में यदि जातक कामदा सप्तमी का व्रत करता है तो उसे इन pareshaniyo से निजात मिलती है। ऐसे जातकों का surya balvan हो जाता है और जीवन में सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्यदेव कुंडली के मान सम्मान, स्वास्थ्य, तेज, आत्मविश्वास और सत्ता सुख के कारक माने जाते हैं। ऐसे में यह व्रत खासतौर पर उन जातकों के लिए बहुत फलदायी माना जाता है जिनकी कुंडली में सूर्य ग्रह की स्थिति कमजोर है और किसी काम में सफलता प्राप्त नहीं हो पा रही है। साथ ही इस व्रत को करने से धन, सेहत संबंधी समस्याएं दूर होने के साथ ही जीवन में सभी क्षेत्रों में सफलता मिलती है। ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को कामदा सप्तमी व्रत रखा जाएगा। कामदा सप्तमी का दिन विशेष रूप से भगवान सूर्यदेव को समर्पित होता है। मानता है कि कामदा सप्तमी का व्रत भक्त मनोकामनाओं की पूर्ति हेतु करते हैं। कामदा सप्तमी का व्रत इस बार 6 जून 2022 को रखा जाएगा। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार कामदा सप्तमी व्रत की महिमा स्वयं ब्रह्मा जी ने अपने श्रीमुख से भगवान विष्णु को बताई थी। कहा जाता है कि इस व्रत को करने से उन लोगों को विशेष रूप से लाभ मिलता है जिन्हें संतान नहीं होती है और जिन्हें धन संबंधी समस्याएं लगातार बनी रहती हैं। कामदा सप्तमी व्रत को रखने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ति मिलती है। स्वास्थ्य, धन, संतान और पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। इस वर्ष जून माह के कामदा सप्तमी का व्रत 6 जून 2022 दिन सोमवार को रखा जाएगा। कामदा सप्तमी व्रत मुहूर्त जून माह में सप्तमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 6 जून सोमवार को सुबह छह बजकर चालीस मिनट पर और इसका समापन 7 जून मंगलवार को सुबह सात बजकर पचपन मिनट पर होगा। पूजा विधि इस प्रकार है। सप्तमी तिथि के दिन व्रत के दिन निराहार रहकर भगवान सूर्यदेव की पूजा करनी चाहिए। साथ ही पूजा के दौरान खगोलकाय नमः और सूर्याय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। इसके अलावा मानता है कि व्रत वाले दिन सूर्यदेव से संबंधित वस्तुएं जैसे घी, गुड़ आदि का दान करना शुभ होता है। इसके बाद अष्टमी तिथि के दिन व्रत का पारण करने के बाद ब्राह्मणों का पूजन करके उन्हें खीर खिलानी चाहिए। कहा जाता है कि पुंडरीक नामक नागों का एक राज्य था।
यह राज्य बहुत वैभवशाली एवं संपन्न था। इस राज्य में अप्सराएं, गंधर्व और किन्नर रहा करते थे। वहां ललिता नाम की एक अति सुंदर अप्सरा भी रहती थी। उसका पति ललित भी वहीं रहता था। ललित नाग दरबार में गाना गाता था और अपना नृत्य दिखाकर सबका मनोरंजन करता था। इनका आपस में बहुत प्रेम था। दोनों एक दूसरे की नज़रों में बने रहना चाहते थे। राजा पुंडरीक ने एक बार ललिता को गाना गाने और नृत्य करने का आदेश दिया। ललित नृत्य करते हुए और गाना गाते हुए अपनी अप्सरा पत्नी ललिता को याद करने लगा, जिससे उसके नृत्य और गाने में भूल हो गई। सभा में एक कर्कोटक नाम के नाग देवता उपस्थित थे। उन्होंने पुंडरीक नामक नाग राजा को ललित की गलती के बारे में बता दिया था। इस बात से राजा पुंडरीक ने नाराज होकर ललित को राक्षस बन जाने का श्राप दे दिया। इसके बाद ललित एक अत्यंत बुरा दिखने वाला राक्षस बन गया। उसकी अप्सरा पत्नी ललिता बहुत दुखी हुई। ललिता अपने पति की मुक्ति के लिए उपाय ढूंढने लगी। तब एक मुनि ने ललिता को कामदा सप्तमी व्रत रखने की सलाह दी। ललिता ने मुनि के आश्रम में कामदा सप्तमी का व्रत का पालन किया और इस व्रत का पुण्य लाभ अपने पति को दे दिया। व्रत की शक्ति से ललित को अपने राक्षस रूप से मुक्ति मिल गई और फिर वह एक सुंदर गायक गंधर्व बन गया।